prabhu yeshu masih के नाम से आप सबको जय मसीह की। आज की जो वीडियो है ना, ये वीडियो आप लोगों की जो विचारधारा है, जो आपने एक विचार बना के रखा है ना, वो पूरा बदल के रख देगा विचारधारा। मैं सच बता रहा हूँ, आज की वीडियो मिस मत करना, बिल्कुल मिस मत करना। क्यों? वो विचारधारा क्या है? वो विचारधारा आपने एक बना रखी है जो मैं भी जब तक नहीं जानता था ना, मैं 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 भी यही सोचता था। और वो क्या था? वो ये है कि फिल्मों में आप लोगों ने देखा होगा, जितनी भी ये फिल्म बनती है ना, christian फिल्में, आपने उन फिल्मों में देखा होगा। और फिर जितने भी सीरियल्स जो होते हैं, जो ऐसे सीरीज़ या कुछ भी ऐसे सीरियल्स बनाए जाते हैं, धारावाहिक बनाए जाते हैं रिलेटेड टू परमेश्वर, परमेश्वर से रिलेटेड, वहाँ पर जो चीज़ दिखाई जाती है ना, वो टोटली गलत दिखाई जाती है। और वो चीज़ क्या दिखाई जाती है? वो घटना जो मैं बोल रहा हूँ वो ये वाली घटना है कि सिनाई पर्वत में जब परमेश्वर पिता आग की झाड़ी के द्वारा बात कर रहे होते हैं, किससे? मूसा से, moses से। और ज़्यादातर आप लोगों ने भी ये विचार मन में बना के रखा होगा, या फिर सीरियल्स में भी ऐसा दिखाया जाता है कि जो परमेश्वर पिता हैं, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि परमेश्वर के तीन व्यक्तित्व हैं, परमेश्वर एक है लेकिन उनका जो व्यक्तित्व है वो तीन प्रकार का है। तो ऐसे ही ये जो विचारधारा आप लोगों के मन में भी होगी कि भाई जब मूसा से जो बात किया वो यहोवा परमेश्वर ने बात किया, और जो यहोवा परमेश्वर है वो पिता परमेश्वर है। तो आप लोग <laughs> का ये वीडियो जो है ना, ये वीडियो ये वीडियो आप लोगों का पूरा विचारधारा बदल देगा सबूतों के साथ में। मैं ये साबित करने जा रहा हूं कि मूसा से बात करने वाला परमेश्वर पिता नहीं था। <laughs> bible का वचन क्या सिखाता है, सबूतों के साथ में देखेंगे, हम एक एक वचन देखेंगे कि मूसा से बात करने वाला परमेश्वर पिता नहीं था, मूसा से बात करने वाला कौन था, कौन था। चलिए देखते हैं, क्योंकि आज की ये वीडियो जितने भी चर्चों में आपको बताया जाता है ना कि परमेश्वर पिता मूसा से बात की है, या फिर सीरियल्स में, फिल्मों में दिखाया जाता है, जैसे कि प्रिंस ऑफ इजिप्ट एक फिल्म है, उसमें भी दिखाया जाता है कि आग में क्या है, परमेश्वर पिता आग में बात कर रहे हैं मूसा से। ये पूरा विचारधारा आपका बदलने जा रहा है आज की इस वीडियो में, सबूतों के साथ में, bible के वचन के साथ। चलिए, मेरा नाम है आशीष छेत्री और आप देख रहे हैं Ashgang tv। चलिए शुरू करते हैं। मैं चाहता हूं कि आप लोग बिल्कुल गौर करके देखिए, क्योंकि एक भी चीज़ अगर आपसे मिस हो गई ना तो आप भाई समझ नहीं पाएंगे। मैं सच बता रहा हूं। आप लोगों ने ये सुना होगा ना, नज़र हटी तो दुर्घटना घटी। बस इस बात को दिमाग में रखो, बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा।
देखिए निर्गमन तीन एक से लेकर छः तक देखेंगे। यहाँ पर आप जानते हैं क्या, यहाँ पर मूसा से परमेश्वर पिता बात नहीं कर रहे, कौन बात कर रहा है चलिए देखते हैं। मूसा अपने ससुर यित्रो यानी जेत्रो, इंग्लिश में जेत्रो बोलते हैं, नाम मिदान के याजक की भेड़ बकरियों चराता था और वो उन्हें जंगल की परली और हेरोब नाम परमेश्वर के पर्वत के पास ले गया। ध्यान दीजिए, अभी बहुत यहाँ पर ध्यान दीजिए, दूसरे वचन पे बहुत ही ज़्यादा ध्यान दीजिए। यहाँ पर मूसा के साथ कौन बात कर रहा है? और परमेश्वर के एक दूत ने एक कटीली झाड़ी है ये एक्चुअली, और परमेश्वर के दूत ने एक कटीली झाड़ी के बीच आग की लो में उसको दर्शन दिया। यहाँ पर दर्शन कौन दे रहा है? परमेश्वर पिता। क्या परमेश्वर पिता मूसा से दर्शन करके बातें कर रहे हैं क्या? नहीं। कौन? परमेश्वर के एक दूत ने। अभी यहाँ पर आप लोगों को एक और बात जाननी है कि जो शब्द एंजल है, एंजल शब्द का मतलब होता है मैसेंजर ऑफ गॉड, यानी परमेश्वर का संदेश ले जाने वाला, जिसे हिंदी में कहते हैं दूत। अगर मैं किसी भाई को कहता हूँ कि राजू एक काम कर यार, मेरा एक मैसेज पहुँचा दे, मेरा एक संदेश पहुँचा दे मेरी माँ को कि मैं आज लेट आने वाला हूँ घर, अगर मैं ऐसा कहता हूँ तो वो राजू कुछ उस समय के लिए क्या ठहर जाता है? राजू ठहर जाता है क्या? एक दूत ठहर जाता है, संदेश लेके जाने वाला। लेकिन इसका मतलब कि जो संदेश लेके जा रहा है, क्या वो व्यक्ति मेरे से छोटा है, मेरे से कम इंसान है? नहीं, हम दोनों ही इंसान हैं, लेकिन वो संदेश लेके जा रहा है। तो ऐसे ही तो ये दूत जो है यहाँ पे, ये दूत एक्चुअली परमेश्वर है, हम देखेंगे आगे। और परमेश्वर के दूत ने एक कटीली झाड़ी के बीच आग की लो में उसको दर्शन दिया और उसने दृष्टि, यानी मूसा ने दृष्टि उठाकर देखा कि झाड़ी जल रही है पर भस्म नहीं होती। ध्यान दीजिए, बहुत ही ज़्यादा ध्यान दीजिए वरना मिस कर देंगे। तब मूसा ने सोचा कि मैं उधर फिर के इस बड़े अचंभे को देखूंगा कि वह झाड़ी क्यों नहीं जल जाती। वो मतलब आग तो लग रही थी झाड़ी में, लेकिन झाड़ी नहीं जल रही थी। अभी ध्यान दीजिए, निर्गमन तीन दूसरे वचन में मूसा से कौन बात कर रहा था? जो झाड़ी जल रही थी उस झाड़ी में कौन था? तब और परमेश्वर, मैं फिर से पढ़ता हूँ, और परमेश्वर के दूत ने एक कटीली झाड़ी के बीच आग की लो में उसको दर्शन दिया। अरे यहाँ पर तो एक दूत बात कर रहा है मूसा से आग में से, लेकिन यहाँ हम तीन, चौथा वचन देखते हैं तो भाई चौथा वचन तो बोल रहा है तब परमेश्वर ने देखा। तब यहोवा मतलब क्या होता है? यहोवा मतलब होता है मैं जो हूँ सो हूँ, यानी मैं हूँ, ओके, और उसके अलावा कोई नहीं है। यहोवा का मतलब ये होता है। ये एक्चुअली परमेश्वर का नाम कम, लेकिन परमेश्वर का कैरेक्टर, चरित्र को दर्शाता है कि परमेश्वर सदा से है, था और रहेगा, ठीक है।
तब यहोवा ने देखा, यानी मैं हूँ ने देखा, अगर हिंदी में इसको मैं ट्रांसलेट करूँ यहोवा को तो मैं हूँ। जब मैं हूँ ने देखा कि मूसा देखने को मुड़ा चला आता है, तब परमेश्वर ने, अभी देखिए परमेश्वर ने, लेकिन यहाँ पर तो दूत बात कर रहा था आग की झाड़ी में से, हाँ? यहाँ पर तो दूत था दूसरे वचन में। तो ये जो दूत है ना, ये दूत जो आग की झाड़ी, जो जलती हुई आग की झाड़ी है, उसकी लौ में से दर्शन दिया, ये दूत कौन है? ये दूत परमेश्वर है। क्योंकि और वो दूत कौन है? ये दूत यहोवा भी है। यहोवा मतलब मैं हूँ, मैं हूँ भी है। ओके। तब परमेश्वर, तब परमेश्वर ने झाड़ी के बीच से उसको, यानी ये जो दूत है ये परमेश्वर है, और इस दूत ने, दूत मतलब मैसेंजर ऑफ गॉड, परमेश्वर का संदेश लेके जाने वाला, तब ये जो दूत है ये परमेश्वर भी है। तो परमेश्वर ने झाड़ी के बीच में, बीच से उसको पुकारा कि हे मूसा, हे मूसा। मूसा ने कहा क्या आज्ञा? पांचवा वचन, उसने कहा इधर पास मत आ और अपने पांवों से जूतों को, जू, जूतियों को उतार दे, क्योंकि जिस स्थान पर तू खड़ा है वह पवित्र भूमि है। फिर उसने कहा मैं तेरे पिता का परमेश्वर। तो ये जो दूत है दूसरे वचन में जो जलती हुई झाड़ी से बात कर रहा है, ये यहोवा भी है, यानी मैं हूँ भी है। ओके, मैं हूँ भी है। ओके, और ये क्या है? ये परमेश्वर भी है, ये दूत परमेश्वर भी है। और वो क्या है? छठवां वचन, मैं तेरे पिता का परमेश्वर और इब्राहिम का परमेश्वर, इसहाक का परमेश्वर और याकूब का परमेश्वर हूँ। तब मूसा ने जो परमेश्वर की ओर निहारने से डर डरता या अपना मुंह ढांप लिया। तो मूसा ने अपना मुंह डर के मारे ढांप लिया। तो ज़्यादातर फिल्मों में आपको, जितनी भी फिल्में हैं ना, christian फिल्में जो मूसा के ऊपर बनी हुई हैं, वहाँ पर आपको भाई कुछ ऐसा दृश्य दिखाया जाता है कि एक झाड़ी में से आवाज़ आ रही है, लेकिन ऐसा नहीं है। असल में ये जो दूत है ये कौन है? ये दूत पिता नहीं है। ओके, ये दूत पिता परमेश्वर नहीं है, ये दूत है पुत्र परमेश्वर। और क्या भाई आशीष भाई, तो क्या yeshu masih केवल एक दूत है? yeshu masih केवल एक दूत है, ये सवाल गलत है। yeshu masih दूत भी है, यानी परमेश्वर का संदेश लेके आने वाला भी है, जो पुत्र परमेश्वर है। पुत्र परमेश्वर परमेश्वर का संदेश लेके आने वाला दूत भी है। yeshu masih परमेश्वर भी है, जैसा कि हम इसी वचन में देख सकते हैं। तो परमेश्वर ने झाड़ी के बीच में से उसे पुकारा। तो यही जो दूत है जो आग में से बात कर रहा है, ये yeshu masih है एक्चुअली में। लेकिन पुराने नियम में yeshu masih को नाम नहीं दिया गया था, यानी पुत्र परमेश्वर को नाम नहीं दिया गया था yeshu बोल के। वो नए नियम में हम देखते हैं नाम दिया गया। और yeshu का मतलब क्या होता है? yeshu जो शब्द है, येशुआ एक्चुअली, येशुआ मसीहा, इसका मतलब क्या है yeshu मसीहा का? yeshu मसीहा का मतलब है परमेश्वर उद्धार देता है। ओके, परमेश्वर उद्धार देता है। तो yeshu परमेश्वर भी है, yeshu दूत भी है और yeshu पुत्र भी है, सब कुछ है। तो ये जो दूत यहाँ पर बात कर रहा है ना, एक्चुअली में ये yeshu masih है। तो यहाँ पर पिता परमेश्वर मूसा से बात नहीं कर रहा भाई, यहाँ पर पुत्र परमेश्वर दूत के रूप में, वो एक दूत भी है, वो संदेश भी लेके आता है। हम देखते हैं ना कि yeshu masih कई बार कहते हैं नए नियम में कि yeshu masih ने क्या अपना, वो पिता की ओर से है, लेकिन वो खुद भी परमेश्वर है। तो ट्रिनिटी हमें समझना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम परमेश्वर के दो व्यक्तित्व को, दो व्यक्तित्व को साफ-साफ देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जो बात कर रहा है ना, ये पुत्र परमेश्वर बात कर रहा है। मैं फिर से पढ़ता हूँ। तब परमेश्वर के दूत ने एक कटीली झाड़ी के बीच आग की लौ में उसको दर्शन दिया, यानी मूसा को दर्शन दिया। और उसने दृष्टि उठाकर देखी, यानी मूसा ने दृष्टि उठा के देखी कि झाड़ी जल रही है पर भस्म नहीं हो रही। लेकिन ये कौन है? चौथा वचन देखिए, जब यहोवा ने देखा, अभी ये जो दूत है ये यहोवा भी है, यानी मैं हूँ भी है। और आपको मालूम है yeshu masih ने करीबन सात बार मैं हूँ अपने आप को परमेश्वर यानी यहोवा कहा है अपने आप को, मैं हूँ। यहोवा का मतलब होता है मैं हूँ। तो yeshu masih ने अपने आप को I am कहा है। I am मतलब होता है यहोवा का मतलब होता है I am, यानी मैं हूँ। ओके, मैं हूँ। I am the bread of life, जीवन की रोटी मैं हूँ। yeshu masih ऐसा भी कह सकता था मैं जीवन की रोटी हूँ, लेकिन yeshu masih ने मैं जीवन की रोटी हूँ ऐसा नहीं कहा। ध्यान दीजिए, yeshu masih ने जानबूझकर मैं जीवन की रोटी हूँ ऐसा नहीं बोला, लेकिन yeshu masih ने जानबूझ के जीवन की रोटी पहले बोला, फिर अंत में मैं हूँ बोला है। अगर आप देखेंगे, मैं ये अगर वचन निकालूं, यूहन्ना छः पैंतीसवां वचन, तो अगर मैं आप लोगों को ये वचन दिखाऊं, यूहन्ना छः पैंतीसवां वचन, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, जीवन की रोटी मैं हूँ, यहोवा। ओके, मैं हूँ, यहोवा का मतलब होता है मैं हूँ, सो हूँ। ओके, तो जीवन की रोटी मैं हूँ। yeshu masih मैं, मैं जीवन की रोटी हूँ भी तो बोल सकता था, लेकिन उसने जानबूझ के पहले बोला जीवन की रोटी, फिर उसके बाद में बोला मैं हूँ। क्यों मैं हूँ बाद में क्यों बोल रहा है वो? क्योंकि yeshu masih ही परमेश्वर है, yeshu masih ही यहोवा है। यहोवा का मतलब होता है मैं हूँ। वो यहोवा का क्या है?
यहोवा का ही भाग है, पुत्र परमेश्वर है। ओके, तो हमें ये समझना होगा यहाँ पर, बहुत गहरी बात है। दूसरी बार yeshu masih ने कहा I am the light of the world, जगत की ज्योति। पहले बोला, उसके बाद में बोला मैं हूँ, मैं हूँ बाद में बोला, यानी यहोवा अपने आप को यहोवा परमेश्वर क्लेम कर रहा है। तीसरी बार I am the door, यानी द्वार मैं हूँ, मैं द्वार हूँ ऐसा नहीं बोला है, द्वार मैं हूँ। ओके, चौथी बार I am the good shepherd, भला चरवाहा, फिर बोला लास्ट में मैं हूँ, यानी मैं यहोवा हूँ बोल रहा है वो। कितना बार yeshu masih ने अपने आप को बोला। देखो पांचवी बार I am the resurrection and the life, पुनरुत्थान और जीवन पहले बोला, उसके बाद में बोलता है मैं हूँ। पुनर् हिंदी bible में आप ध्यान ध्यान दो, ओके, तो पुनरुत्थान और जीवन मैं हूँ, मैं हूँ बाद में बोलता है। छठवीं बार I am the way the truth and the life, मार्ग सत्य और जीवन, फिर yeshu masih बोलता है मैं हूँ, यानी मैं ही परमेश्वर हूँ, मैं ही परमेश्वर पिता का भाग हूँ, पुत्र परमेश्वर, त्रिएक परमेश्वर को समझना होगा। I am the true vine, yeshu masih कहता है कि सच्ची दाखलता, फिर कहता है मैं हूँ। ओके, यानी सात बार करीबन यूहन्ना की पुस्तक में सात बार yeshu masih ने अपने आप को मैं परमेश्वर हूँ बोल के यहाँ पर घोषित किया है भाई, सात बार। फिर उसने कहा मैं तेरे, मैं तेरे पिता का परमेश्वर और इब्राहिम का परमेश्वर, इसहाक का परमेश्वर और याकूब का परमेश्वर हूँ। तो ये जो दूत दूसरे वचन में जो कटीली जलती हुई झाड़ी में से बात कर रहा है, ये दूत कौन है? मैं हूँ है। यहोवा का मतलब होता है मैं हूँ, और यही दूत परमेश्वर है। और यही दूत क्या है? दूत मतलब आप लोग ऐसा मत सोचना, यानी जो मैसेंजर ऑफ गॉड मतलब एंजल, मतलब ऐसा मत समझना कि भाई पंखों वाला कोई ऐसा एक अलग जीव, नहीं। दूत का मतलब होता है मैसेंजर ऑफ गॉड, परमेश्वर का संदेश लेके जाने वाला। तो yeshu masih खुद भी परमेश्वर है और वो क्या है, संदेश देने वाला भी है। खैर, अभी यही जो दूत है ये अपने आप को बोल रहा है कि भाई मैं दूत बोल रहा है कि मैं यहोवा भी हूँ, मैं परमेश्वर भी हूँ, मैं अब्राहम, इसहाक और याकूब का परमेश्वर हूँ। तब मूसा ने जो परमेश्वर की ओर निहारने से डरता या अपना मुंह ढांप लिया, उसने अपना मुंह डर के मारे ढांप लिया, क्योंकि यहाँ पर मूसा परमेश्वर yeshu masih को देख रहा था। ओके, yeshu masih को देख रहा था कुछ इस तरीके से, लेकिन फिल्मों में हमें दिखाया जाता है कुछ इस तरीके से, जो कि बहुत गलत है भाई। और यही चीज़ हम्म, यही चीज़ हमें देखने को मिलती है प्रेरितों के काम एक्ट्स सेवन सात तीस और पैंतीस में हम देखेंगे। पहले तीस, तीसवा वचन में देखते हैं। देखिए पहले तीसवा वचन ध्यान दीजिए। जब पूरे चालीस वर्ष बीत गए, यहाँ पर पौलुस बात कर रहा है मूसा के समय की, ठीक है। जब पूरे चालीस वर्ष बीत गए तो एक स्वर्गदूत, स्वर्ग का दूत, अब दूत मतलब क्या? मैसेंजर ऑफ गॉड, परमेश्वर का संदेश लेके आने वाला, ओके। तब एक स्वर्गदूत ने सीने पहाड़ पर, यानी माउंट साइनाई पहाड़ से, पहाड़ के जंगल में उसे यानी मूसा को जलती हुई झाड़ी की ज्वाला ज्वाला में दर्शन दिया। यहाँ पर मुझे कोई भी व्यक्ति ये साबित कर करे कि यहाँ पर मूसा से जो बात कर रहा है निर्गमन तीन एक से लेकर छः में मूसा से बात करने वाला परमेश्वर पिता है। यहाँ पर परमेश्वर पिता बात नहीं कर रहा भाई, यहाँ पर परमेश्वर का दूत बात कर रहा है। और ये दूत कौन है? ये दूत है पुत्र परमेश्वर yeshu masih. पुराने नियम में साफ साफ yeshu masih का नाम नहीं बताया गया है, वो नए नियम में बताया गया है, लेकिन ये है yeshu masih. अभी मैं पूरा पढ़ता हूँ, ठीक है, ध्यान दीजिए। जब पूरे चालीस वर्ष बीत गए तो एक स्वर्गदूत ने सीनै पहाड़ के जंगल में उसे जलती हुई झाड़ी की ज्वाला में दर्शन दिया। तो यहाँ पर कौन दर्शन दे रहा है? मूसा से कौन बात कर रहा है? नए नियम में भी हम देख सकते हैं। यहाँ पर पौलुस बोल रहा है कि भाई स्वर्गदूत ने, और ये स्वर्गदूत कौन है? ये स्वर्गदूत है yeshu masih. अभी पैंतीसवां वचन देखिए, आप पूरा पढ़ लेना, मेरे पास इतना समय नहीं है कि मैं हर एक वचन पढ़ूं, लेकिन आप पैंतीसवां वचन देखिए, यही सेम प्रेरितों के काम सात पैंतीस। जिस मूसा को उन्होंने यह कहकर नकारा था कि तुझे किसने हम पर हाकिम और न्यायी ठहराया है। तो जब परमेश्वर ने यानी yeshu masih ने मूसा से कहा कि मेरे लोगों को छुड़ाओ, तो जब मूसा गया तो जो इजरायली थे उन्होंने नकार दिया कि तुझे किसने हमारा लीडर बनाया, हाँ किसने बनाया? तो वो वही बात कर रहे हैं यहाँ पर पौलुस, तुझे किसने हम पर हाकिम और न्यायी ठहराया, उसी को परमेश्वर ने हाकिम और छुड़ाने वाला ठहरा कर, यानी यानी किसको, मूसा को लीडर ठहराकर, हाकिम ठहराकर, किसके द्वारा? उस स्वर्गदूत के द्वारा, यानी yeshu masih के द्वारा। वो जो देखो, दूत मतलब पंखों वाला कोई जीव नहीं है, दूत मतलब होता है परमेश्वर का संदेश लेके जाने वाला, ठीक है। तो यहाँ पर yeshu masih का बात हो रहा है, उस स्वर्गदूत के द्वारा जिसने उसे झाड़ी में दर्शन दिया था।
झाड़ी में दर्शन दिया था, भेजा। तो मूसा को भेजने वाला कौन था? वो दूत था। और वो दूत कौन है? वो दूत है yeshu masih. कैसे पता चलता है? क्योंकि वो दूत झाड़ी में से बात कर रहा है। दूसरी बात, वो दूत है परमेश्वर, ओके, वो दूत है यहोवा, यानी मैं हूँ। yeshu masih ने करीबन सात बार मैं हूँ अपने आप को कहा है। यहोवा का मतलब होता है मैं हूँ, ठीक है। और वो दूत परमेश्वर भी है। मूसा को भेजने वाला वही दूत था, yeshu masih, ओके। अभी आगे और देखते हैं। और ये निर्गमन की पुस्तक में ये पहली बार नहीं था कि ऐसा नहीं है कि भाई yeshu masih को मूसा भाई खाली एक बार मिला। नए नियम में भी हम देखते हैं जब yeshu masih का ट्रांसफिगरेशन हुआ, ट्रांसफिगरेशन मतलब yeshu masih का शरीर पूरा उजला हो गया। याद कीजिए मत्ती सत्रह में दो में, और उनके सामने उसका रूपांतरण हुआ, yeshu masih का रूपांतरण हुआ, और उसका मुंह सूर्य की नाई, सूर्य की तरह, सूरज की तरह चमका, और उसका वस्त्र ज्योति की नाई, यानी जो, जो यानी ज्योति की तरह उजला हो गया। कब की बात है? जब yeshu masih इस पृथ्वी में थे और कौन आए थे उनसे मिलने के लिए? ध्यान दीजिए। और देखो मूसा और एलिया, फिर से दूसरी बार मूसा मिल रहा है नए नियम में। किसके साथ? yeshu masih के साथ। पहले मिला था कहाँ पर? पर्वत पर, सीनाई पर्वत पर। दूसरी बार मिल रहा है कहाँ पर? नए नियम में, ओके। मूसा और एलिया उसके साथ बातें करते हुए उन्हें दिखाई दिए। किन्हें? चेलों को। मूसा। तो यहाँ पर yeshu masih का जो पूरा रूपांतरण हुआ है ना, रूपांतरण, उसका मुंह सूर्य की तरह चमक चमका। क्यों चमका? yeshu masih चमके क्यों यहाँ पर? जलने क्यों लगे? मतलब ऐसा उजाला, रोशनी क्यों आने लगी? और उसका वस्त्र ज्योति की नाई उजाला क्यों हुआ? और yeshu masih का जो ड्रेस है ना, वस्त्र, वो ज्योति की तरह जलने क्यों लगा? उजाला क्यों हो गया? लाइट क्यों आने लगी? क्यों क्यों? क्या कारण है? कारण ये है कि यहाँ पर चेलों को yeshu masih ये साइन, ये चिन्ह दे रहे थे कि भाई मैं वही परमेश्वर हूं जो मूसा से मैं मिला था। कहां पर? कहां पर? सीनाई पर्वत पर। मैं वही दूत हूं। देखिए, उस परमेश्वर के दूत ने कटीली झाड़ी के बीच आग की लो, देखो आग के बीच में अगर कोई व्यक्ति खड़ा होता है तो वो भाई वो जलने लगता है, उसका मतलब उसका शरीर उजाला हो जाता है ना। और किससे मिल, किससे बात करता है यहाँ पर निर्गमन की पुस्तक में? मूसा से। तो वही चीज, वही चीज yeshu masih का वस्त्र इसीलिए इसीलिए उजाला हुआ क्योंकि yeshu masih चेलों को ये चिन्ह दे रहे थे कि भाई मैं वही दूत हूं जो मूसा से मैं मिला था सीनाई पर्वत पर।
इसीलिए उसका शरीर है वो चमकने लगा, वो सबूत दे रहा था, चिन्ह दे रहा था। और, और भाई इस बात का आंखों देखा, आई विटनेस कौन था कि yeshu masih वही है बोल के? आई विटनेस था मूसा था निर्गमन की पुस्तक में। और वही चीज़ को साबित करने के लिए कि हाँ yeshu masih ही है बोल के, ये कि, अ, yeshu masih ही आया था मुझसे मिलने के लिए, मूसा नए नियम में भी दिखाई देता है चेलों के सामने कि हाँ वो जो सीनाई पर्वत पे मुझे जिसने दस आज्ञा दी थी वो yeshu masih ही है। परमेश्वर का जो दूत जिसने बात की वो yeshu masih ही है। इसीलिए yeshu masih का जो चेहरा है, मुंह है, वो सूर्य की तरह चमकने लगा, सूर्य की नाई चमकने लगा, और जो वस्त्र है वो ज्योति की नाई उजाला हो गया yeshu masih का। और कौन आए भाई? मूसा भी आया। हाँ भाई ये वही है, ये वही है जिसने मुझे दस आज्ञा दी थी। कहाँ पर? सिनाई पर्वत पर। yeshu masih ही है बोल के ये वही परमेश्वर है, वही दूत है और वही परमेश्वर है। दूत भी है, परमेश्वर भी है और पुत्र भी है, वही है बोल के मूसा ये साबित करने के लिए, ये बोलता ना आई विटनेस। अगर, अगर कहीं किसी का मर्डर होता है तो भाई एक आई विटनेस चाहिए होता है ना कि भाई कोई व्यक्ति ने देखा हो, चश्मदीद गवाह जिसने अपनी आंखों से देखा हो। तो yeshu masih ही निर्गमन की पुस्तक में बात कर रहा था, वो दूत yeshu masih ही है जो कटीली झाड़ी के बीच में से, आग के बीच में से बात कर रहा था, वो yeshu masih ही है बोल के मूसा यहाँ पर सबूत के रूप में खड़ा है भाई, मूसा और एलिया। और एलिया, एलिया को जो ले गया ना ऊपर, वो भी कौन है? yeshu masih ही है। यानी जो पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा परमेश्वर है वो एक ही है और yeshu ही परमेश्वर है, तीनों परमेश्वर है। देखिए परमेश्वर एक है, लेकिन उनका जो व्यक्तित्व है, पर्सनैलिटी है, वो तीन प्रकार का है। एक बाप के जैसा, एक बेटे के जैसा, एक पवित्र आत्मा के जैसा। अभी देख लीजिए, मैं हूँ, मैं आशीष भाई, मैं भाई, मैं बेटा भी हूँ, मैं अपनी माँ और पिताजी का बेटा भी हूँ, और मैं भाई किसी का पति भी हूँ, मैं अपनी पत्नी का पति हूँ, और मैं बाप भी हूँ, अपने बच्चों का बाप भी हूँ, मेरे दो बच्चे हैं, मैं बाप भी हूँ। तो मैं हूँ तो एक ही, लेकिन मैं एक ही समय में क्या हूँ, मैं बेटा भी हूँ, मैं बाप भी हूँ, मैं पति भी हूँ, मैं तो और भी चीज़, और मैं क्या है, मैं दोस्त भी हूँ किसी का। तो ये बात ध्यान देनी है। तो परमेश्वर पिता एक है, लेकिन वही परमेश्वर पिता बाप भी हैं, बेटे भी हैं, और क्या है, पवित्र आत्मा भी है। यानी परमेश्वर के अंदर तीन व्यक्ति वास करते हैं, एक परमेश्वर के अंदर तीन व्यक्तित्व हैं, तीन व्यक्ति वास करते हैं। तो ये हमें समझना होगा। <coughs> ओके, तो यहाँ पर मूसा सबूत के रूप में खड़ा होता है जब yeshu masih का शरीर उज-, उजाला हो रहा है, सूर्य की तरह चमक रहा है। तो चमकने का मतलब आप लोग समझ गए होंगे कि yeshu masih का शरीर उजाला क्यों हुआ।
इसलिए उजाला हुआ yeshu masih का शरीर और उसका चेहरा, ताकि चेलों को एक चिन्ह था कि मूसा के समय में जो आग के बीच में दूत आया था ना, वो yeshu masih ही है बोल के। ठीक है आशीष भाई, आप कैसे कह सकते हैं कि जो ये दूत है जो आग की जलती हुई झाड़ी में से बात कर रहा है, किससे? मूसा से। ये दूत कोई दूसरा दूत नहीं है, जैसे कि माइकल या मिकाएल या फिर गेब्रियल या गाब्रियल, ये कोई दूसरा स्वर्गदूत क्यों नहीं हो सकता? ये जो दूत है, ये दूत yeshu ही कैसे बोल सकते हैं आप? या फिर ये दूत जो है, जो मूसा से आग में से बातें कर रहा है, ये दूत पवित्र आत्मा क्यों नहीं हो सकता? क्यों नहीं हो सकता? मैं ये कैसे कह सकता हूं कि ये दूत yeshu masih ही है? कैसे कैसे कह सकता हूं? क्योंकि अगर हम इस वचन को ध्यान से देखें तो यहां पर हमें क्या देखने को मिलता है कि ये जो दूत है, ये दूत एक तो आग में से बात कर रहा है, दूसरी बात ये दूत खुद को क्या बोल रहा है? जब मूसा सामने आता है तो बोलता है अपना चप्पल खोल, क्योंकि ये पवित्र भूमि है, तू क्या कर, अपना चप्पल खोल फिर आ। और यहोवा बोल के लिखा है वहाँ पर, यहोवा यानी परमेश्वर, मैं जो हूँ, मैं हूँ, यहोवा का मतलब मैं हूँ। यानी ये दूत कोई आम दूत नहीं है, ये जो दूत है ये यहोवा परमेश्वर है। और ये जो दूत है, ये दूत अब्राहम, इसहाक और याकूब का भी परमेश्वर है। और ये जो दूत है, उस दूत को देखकर, आग को देखकर नहीं, वो आग को देखकर नहीं डरा। कौन? मूसा। उस दूत को देखकर भाई जब उसने बोला कि मैं अब्राहम, इसहाक और याकूब का, तेरा पिता का, तेरे बाप दादाओं का परमेश्वर हूँ, तब जाके भाई मूसा अब उसने अपना चेहरा छिपा लिया ऐसे डर के मारे। क्यों? क्योंकि मूसा देख रहा था yeshu masih को, परमेश्वर yeshu masih को। तो अभी मैं कैसे कह सकता हूँ कि पिता ये कोई दूसरा स्वर्गदूत नहीं है जैसे माइकल या गैब्रियल, ये पवित्र आत्मा भी नहीं है, मैं कैसे कह सकता हूँ? चलिए वचन देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि ये जो दूत है ना, जो निर्गमन की पुस्तक में बात कर रहा है, ये जो दूत जो मूसा से बात कर रहा है जलती हुई आग की झाड़ी से, ये दूत जो है, ये दूत कोई आम दूत नहीं है जैसे कि गेब्रियल या फिर माइकल स्वर्गदूत, माइकल स्वर्गदूत या फिर राफेल स्वर्गदूत, ये कोई ऐसा आम दूत नहीं है। ये दूत कौन है? ओके, सबसे पहले ये देखते हैं। तो प्रेरितों के काम सात, ओके, एक्ट सेवन थर्टी एट वचन, ध्यान दीजिए। यह वही है जिसने जंगल में कलेशिया के बीच उस स्वर्गदूत के साथ सीनै पहाड़ पर उससे बातें की। यानी यहाँ पर पौलुस मूसा के बारे में बात कर रहा है कि ये वही मूसा है जिसने क्या है, जंगल में कलीसिया के बीच, अब देखिए उस समय में कलीसिया तो था नहीं, यानी चर्च था नहीं, मैं आपको समझाता हूँ इसका इसका क्या मतलब है। ओके, कलीसिया के बीच उस स्वर्गदूत के साथ, यानी मूसा ने उस स्वर्गदूत के साथ सीने, देखिए दूत मतलब ये बात दिमाग से निकाल दो, पंखों वाला कोई जीव, ठीक है। दूत का मतलब होता है संदेश देने वाला, परमेश्वर का संदेश लेके आने वाला, मैसेंजर ऑफ गॉड, ठीक है। तो उस स्वर्गदूत के साथ सीने पहाड़ पर उससे बातें की, यानी उस स्वर्गदूत ने, यानी उस मैसेंजर ऑफ गॉड ने क्या की, मूसा से बातें की और हमारे बाप दादाओं के साथ था, उसी को जीवित वचन मिले, यानी दस आज्ञा दी। किसने? उस स्वर्गदूत ने, उस मैसेंजर ने। yeshu masih क्या फिर मैसेंजर है? yeshu masih मैसेंजर भी है, yeshu masih दूत भी है, yeshu masih पुत्र भी है, yeshu masih परमेश्वर भी है, ठीक है। सब सब चीज़ है yeshu masih, आदि और अंत, अल्फा और ओमेगा, सब वही है, सब yeshu masih है, ठीक है। आपको समझना पड़ेगा। उसी को जीवित वचन मिला। दस आज्ञा किसने दी? yeshu masih ने दी मूसा को, कि हम तक पहुंचे। ओके, अभी यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि यहाँ पर देखिए कलीसिया, यह वही है, यानी मूसा वही है, पौलुस कह रहा है मूसा वही है जिसने जंगल में कलीसिया के बीच उस, देखिए कलीसिया के बीच उस स्वर्गदूत के साथ सीनाई पहाड़, सीने यानी साइनाई पहाड़ पर उससे बातें की। तो उस समय तो कलीसिया था नहीं भाई, तो कैसे कलीसिया के बीच में से मूसा से स्वर्गदूत बात किया? देखिए मैं अभी ये दिखा रहा हूँ आप लोगों को कि वो जो स्वर्गदूत है, ये ये जो स्वर्गदूत है निर्गमन का पुस्तक वाला, ये कोई आम स्वर्गदूत नहीं है, Raphael angel, Raphael, Gabriel, Michael, ठीक है। ये अभी देखिए, ये परमेश्वर पिता का क्या है, त्रिएक परमेश्वर से एक परमेश्वर है, ठीक है। कैसे? क्योंकि देखिए जिसने जंगल में कलीसिया, देखिए उस समय तो कलीसिया था नहीं, अगर अंग्रेजी bible में आप पढ़ेंगे तो यहाँ पर चर्च नहीं लिखा गया है, यहाँ पर कांग्रीगेशन लिखा है। और कलीसिया का मतलब भी चर्च नहीं होता है, कलीसिया का मतलब ये नहीं होता है भाई बिल्डिंग, ओके। कलीसिया का मतलब पत्थर, सीमेंट, ईटा, ईंट, इन सब का जो घर बनाते हैं उसको हम कलीसिया बोलते हैं। लेकिन कलीसिया का मतलब क्या होता है? कलीसिया का मतलब होता है एक से ज़्यादा लोग का क्या, ग्रुप, समूह, मंडली, मंडली बोलते हैं ना, मंडली, तो कांग्रीगेशन। तो अंग्रेजी bible में यहाँ पर कांग्रीगेशन है यानी मंडली। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, बहुत गहरा वचन है, ध्यान दीजिए वरना आप मिस कर जाओगे कि मूसा के साथ जंगल में त्रि एक परमेश्वर, यहाँ पर त्रि जो वर्ड कलेशिया या फिर मंडली या फिर कांग्रेगेशन इस्तेमाल किया गया है, इसका मतलब ये है कि ये जो स्वर्गदूत है ना, जो मूसा के साथ बातें किया, आसान भाषा में समझा रहा हूँ आप लोगों को, यहाँ पर ये कहने की कोशिश कर रहा है ये वचन कि ये जो स्वर्गदूत है जिसने मूसा के साथ बातें की, यानी ये जो मैसेंजर है, ये जो संदेश लेके आया, जो दूत है परमेश्वर का, जिसने मूसा के साथ जलती हुई आग में से बातें की, ये दूत कहाँ से बात कर रहा है? परमेश्वर की मंडली में से। मंडली मतलब क्या होता है? कॉन्ग यानी कांग्रेगेशन अंग्रेजी bible में कलेशिया और मंडली का मतलब क्या होता है? कलेशिया मतलब ये होता है भाई बिल्डिंग नहीं, कलेशिया मतलब एक से ज़्यादा अगर लोग है, ग्रुप, ग्रुप लोग, मैं लोग समझा रहा हूँ आप, आप लोगों को लोग बोल के, लेकिन यहाँ पर जो परमेश्वर का जो मंडली है, यानी एक परमेश्वर है लेकिन वो एक परमेश्वर का तीन व्यक्तित्व है, पिता, पुत्र और परमेश्वर। तो यहाँ पर जो कलेशिया शब्द इस्तेमाल किया गया है ये दिखाता है मंडली को, यानी परमेश्वर की मंडली, पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा की मंडली। ठीक है, तो फिर से पढ़ता हूँ, ये वही है, यानी मूसा वही है जिसने जंगल में मंडली यानी कलेशिया मतलब परमेश्वर का जो झुंड है, पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा का जो मंडली है, उसके बीच, उसके बीच में से, उसके बीच उस स्वर्गदूत के साथ। तो इन पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा का जो कलेशिया है, कलेशिया का मतलब झुंड है या फिर मंडली है, पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा, उसमें से एक स्वर्गदूत ने बातें की। तो ये जो स्वर्गदूत है ये कोई आम स्वर्गदूत नहीं है, जैसे कि गैब्रियल स्वर्गदूत या फिर माइकल स्वर्गदूत या फिर राफेल स्वर्गदूत। ठीक है, ये स्वर्गदूत परमेश्वर का जो मंडली है, परमेश्वर का जो ग्रुप है, परमेश्वर का जो समूह है, पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा का, उसमें से बातें कर रहा है। उसमें से एक परमेश्वर है, ये एक दूत है। दूत मतलब, मैं फिर से बता रहा हूँ, दूत का मतलब ये नहीं है कि भाई स्वर्गदूत का मतलब ये नहीं है कि भाई पंखों वाला कोई अलग जीव। दूत का मतलब होता है परमेश्वर का मैसेंजर ऑफ गॉड, यानी परमेश्वर का संदेश लेके आने वाला। तो इसी में से, इसी परमेश्वर की मंडली में से, यानी पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के बीच में से स्वर्गदूत बात कर रहा है। तो ये आम स्वर्गदूत तो बिल्कुल नहीं है, इतना साफ हो गया आप लोगों को। अब हम ये देखेंगे कि भाई क्या ये पवित्र आत्मा है जो निर्गमन की पुस्तक में बातें कर रहा है? ये जो दूत है, कहाँ गया ये जो दूत है, ये आम स्वर्गदूत तो है नहीं, हमने देखा वचन से। चलिए देखते हैं। अभी बहुत ही ज़्यादा ध्यान दीजिए क्योंकि वचन अभी और भी ज़्यादा गहरा और और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। पुराने नियम में कई बार हम परमेश्वर के इस दूत को देख सकते हैं जो कि है yeshu masih. तो ऐसे ही हम देखते हैं निर्गमन तेईसवां वचन, exodus 23 बीस। जरा ध्यान से सुनिए क्योंकि वचन और भी ज़्यादा गहरा और इंटरेस्टिंग होने वाला है। सुन, मैं एक दूत तेरे आगे आगे भेजता हूँ जो मार्ग में तेरी रक्षा करेगा। यहाँ पर परमेश्वर पिता बात कर रहे हैं, ठीक है, ये वचन परमेश्वर पिता के हैं। सुन, मैं एक दूत तेरे आगे आगे भेजता हूँ जो मार्ग में तेरी रक्षा करेगा और जिस स्थान को मैंने तैयार किया है उसमें तुझे पहुंचाएगा। उसके सामने सावधान रहना और उसका मानना, उसका विरोध ना करना, क्योंकि वह तुम्हारा अपराध क्षमा ना करेगा। अगर गलती करोगे तो अपराध क्षमा ना करेगा। इसलिए कि उसमें, ध्यान दीजिए, यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा ध्यान दीजिए, इसलिए कि उसमें मेरा नाम रहता है। अभी bible जब भी कहता है ना नाम, कि bible जब भी नाम कहता है ना, तो इसका मतलब ये है कि भाई उसमें मेरा नाम है। कहने का मतलब ये है कि वो मैं हूँ, मेरा जो नेचर है, मेरा जो व्यवहार है, मैं जैसा हूँ वो भी बिल्कुल वैसा है। मैं जो हूँ सो वो भी है। ओके, मैं जो हूँ वो वैसा ही है, यानी मैं वही हूँ। ये जो दूत है जो परमेश्वर आगे आगे भेज रहा है, उसके अंदर क्या है, उसमें मेरा नाम रहता है। यहाँ पर अभी मुझे ये बताइए कि कौन सा ऐसा दूत है, कौन सा ऐसा एंजल है, कौन सा ऐसा स्वर्गदूत है, यानी मैसेंजर ऑफ गॉड है, जिसमें पिता का नाम रहता है, कौन है? और दूसरे स्वर्गदूत जितने भी हमें bible में दिए गए हैं सबके नाम है, जैसे गेब्रियल, रफायल, रफायल, रफायल ही है, मिकायल यानी माइकल। आपको भी ये आपको होमवर्क है कि आप खुद सर्च करेंगे जो गेब्रियल स्वर्गदूत है उसका नाम का क्या मतलब है, रफायल स्वर्गदूत का नाम का क्या मतलब है, और माइकल स्वर्गदूत का क्या मतलब है। ये आपका होमवर्क है, ठीक है। लेकिन जो ये स्वर्गदूत है, लेकिन जो ये दूत है, इसमें नाम नहीं बताया गया, लेकिन उसमें क्या है, उसमें मेरा नाम रहता है। तो ये स्पेशल स्वर्गदूत है, ये स्पेशल दूत है। दूत का मतलब क्या? परमेश्वर का संदेश लेके आने वाला, यानी पुत्र परमेश्वर yeshu masih। लेकिन पुराने नियम में yeshu masih बोल के नाम साफ-साफ नहीं बताया गया है, वो नए नियम में नाम हम देख सकते हैं। लेकिन हम इतना जान सकते हैं कि ये कोई ऐसा दूत है जो भाई खुद परमेश्वर है। क्यों? निर्गमन 3:2 में देखेंगे कि ये जो दूत है ना, ये क्या है? ये यहोवा है, ये दूत परमेश्वर है, और ये दूत क्या है? अब्राहम, इसहाक, याकूब का क्या है? परमेश्वर है ये दूत।
तो कौन है, कौन ऐसा दूत है उसमें मेरा नाम रहता है, पिता कह रहे हैं। अभी आप अगर yeshu नाम का क्या मतलब होता है, अ-, आप सर्च करेंगे ना, आप ढूंढेंगे yeshu, जैसे हर एक नाम का मतलब होता है, जैसे अब आशीष, आशीष का मतलब क्या होता है, आशीष मतलब ब्लेसिंग। वैसे yeshu, येशुआ, येशुआ मसीहा का क्या मतलब होता है, तो अगर मैं आपको लाइव दिखाता हूँ, what is the meaning of the name jesus christ. अभी देखिए, अगर आप yeshu masih, एक्चुअली yeshu जो है, yeshu जो नाम है वो एक्चुअली येशुआ है, येशुआ मसीहा, येशुआ मसीहा, थोड़ा मैं अलग तरीके से बोल रहा हूँ, खैर। तो yeshu, येशुआ, येशुआ का क्या मतलब होता है, ये देखिए, the Hebrew name, the origin Hebrew name Yeshua which is combined in Yahweh, Yahweh, Yahweh और येशुआ लगभग एक ही नाम है, परमेश्वर के नाम है, गॉड्स नेम। और येशुआ का मतलब होता है, यानी जो याहवे, येशुआ यानी yeshu का मतलब होता है याहवे इज सल्वेशन, यह परमेश्वर पिता का नाम है। तो yeshu नाम का मतलब है परमेश्वर पिता, यानी याहवे इज सल्वेशन। अब याहवे का मतलब या याहो, यहोवा या याहवे का मतलब होता है मैं जो हूँ सो हूँ, ठीक है। तो मैं जो हूँ सो हूँ उद्धार करता है। तो yeshu masih के अंदर किसका नाम है? पिता का नाम है। तो पुराने नियम में yeshu masih को कभी भी डायरेक्ट yeshu बोल के नहीं बताया गया है, दूत बोल के बताया गया है। दूत का मतलब परमेश्वर का संदेश लेके जाने वाला। तो याहवे इज सल्वेशन, यानी परमेश्वर क्या है? उद्धार करता है, परमेश्वर उद्धार करने वाला, या, या फिर कह सकते हैं परमेश्वर बचाने वाला, या फिर परमेश्वर उद्धार देने वाला, ओके। और मसीहा का मतलब होता है अनॉइंटेड वन। yeshu masih का मतलब क्या है? ये वचन पूरा हो रहा है कि उसमें मेरा नाम रहता है। yeshu masih में ही याहवे का नाम रहता है, याहवे परमेश्वर पिता का नाम रहता है, याहवे इज सल्वेशन। तो ये जो दूत है ये कौन है? yeshu masih है, जो yeshu masih ही था मूसा से बात करने वाला, आग में से, जलती हुई जो झाड़ी थी उसकी आग में से। अभी एक और वचन में हम देखते हैं, न्यायियों थर्टीन यानी जजेस थर्टीन सत्रह से पढ़ेंगे। यहाँ पर मानो, मानोह के बारे में। मानो कौन है? मानो सैमसन, पता है सैमसन जिसके बालों में शक्ति थी और उसकी पत्नी ने बाल काट दिया, उसका शक्ति चला गया था। हाँ, तो उसका पिताजी है, उसका बाप है मानो। मानो ने यहोवा के दूत, अभी मानो से भी yeshu masih मिला था पुराने नियम में। देखिए, ध्यान दीजिए, इतना खूबसूरत है ये वचन, गहरा वचन भी है। देखिए, मानो से, मानो ने यानी सैमसन का पिताजी ने यहोवा के दूत से कहा, अपना नाम बता। अभी देखिए, इसलिए कि जब तेरी बातें पूरी हों, तब हम तेरा, अब उसने क्या बात कहा था, आप पूरा पढ़, आप पूरा वचन पढ़ लेना जजेस, ठीक है, न्यायियों तेरा अध्याय पूरा पढ़ लेना, आपको पता चल जाएगा। इसलिए कि जब तेरी बातें पूरी हों तब हम तेरा आदर मान कर सकें। अभी यहाँ पर इस दूत के साथ, यानी yeshu masih, नाम तो बहुत बाद में आया, लेकिन ये उस समय दूत के रूप में yeshu masih यानी पुत्र परमेश्वर वहाँ गया था मानव के पास में उसे संदेश देने के लिए। तो वो नाम पूछ रहा है मानव, यानी सैमसन का जो पिताजी है, बाप है, वो नाम पूछ रहा है ताकि हम तेरा क्या करें, आदर सम्मान कर सकें। अभी यहाँ पर ध्यान दीजिए, बहुत ही ज़्यादा ध्यान दीजिए प्लीज़। अगर आप अकेले में हैं तभी सुनिएगा ये वचन, तभी आपको समझ आएगा, नहीं तो वेस्ट ऑफ टाइम है आपका और मेरा भी जो मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ। यहोवा के दूत ने उससे कहा, अभी उस दूत ने कहा, अभी देखिए मेरा नाम तो अद्भुत है, इसलिए तू उसे क्यों पूछता है। तो यहाँ पर क्या इस दूत का नाम अद्भुत है? अद्भुत नाम है क्या उसका? ए अद्भुत इधर आ, ए अद्भुत उधर जा, नहीं, उसका नाम अद्भुत नहीं है। मतलब ये कहने का मतलब ये है कि मेरा नाम इतना सीक्रेट है, मेरा नाम इतना अद्भुत है कि तू भाई उसे समझ नहीं पाएगा। कहने का ये मतलब है। तू उसे क्यों पूछता है, यानी मेरा नाम क्यों पूछता है तू? मेरा नाम तो अद्भुत है, मेरा नाम सीक्रेट है, तू भी समझ नहीं पाएगा, तेरा वो समझने का बुद्धि नहीं है। अभी क्यों समझ नहीं पाएगा? क्योंकि भाई अगर वो अपना नाम बता भी देता ना कि मेरा नाम yeshu masih है, खैर नाम रखा नहीं गया था उस समय तक, लेकिन उस, उस समय के लोग ना त्रिएक परमेश्वर को इतना सही तरीके से समझ नहीं पाते थे। और आज भी हम देखें यहूदी लोग त्रिएक परमेश्वर की त्रिएकता को नहीं समझ पा रहे। खैर इसलिए तू मेरे नाम को क्यों पूछता है, ये बोल रहा है। तब मानो ने अन्न बलि समेत, ध्यान दीजिए, बहुत ही ज़्यादा ध्यान दीजिए, तब मानो ने यानी सैमसन का पिताजी ने अन्न बलि समेत बकरी का एक बच्चा लेकर चट्टान पर यहोवा के लिए चढ़ाया। तब उस दूत ने, ध्यान दीजिए, मानो और उसकी पत्नी के देखते देखते एक अद्भुत काम किया। उस दूत ने क्या क्या किया? एक अद्भुत काम किया। अर्थात जब लौ उस वेदी पर से आकाश की ओर उठ रही थी, यानी जब वो वेदी पे चढ़ा रहा था ना बकरी वकरी ये सब चीज़ें सैमसन का पिताजी, तो जो आग ऊपर जा रही थी ना, तब यहोवा का दूत उस वेदी की लौ में होकर वो अंदर घुस गया। वो जो एंजल है उस आग के अंदर घुस, आग के अंदर घुस गया में होकर मानो और उसकी पत्नी के देखते देखते चढ़ गया, यानी ऊपर चला गया, उस वेदी के आग में जाके ऊपर चला गया। तब वे भूमि पर मुंह के बल गिरे। तब सैमसन के पिताजी और उसकी माँ मुंह के बल गिरे। अभी यहाँ पर ये जो दूत है, ये जो वेदी में जो उसने आग जलाया मानव ने, यानी सैमसन के पिताजी ने, वो भाई उस आग में ये, ये दूत क्यों गया और क्यों भाई वो देखते देखते ऊपर चला गया, क्यों? सबसे पहली बात, जो सेक्रीफाइस यानी जो अपना भेंट जो चढ़ाते थे ना यहूदी लोग, वैसे ही वेदी बना के जला के चढ़ाते थे, आप लोग भी जानते होंगे। तो yeshu masih कौन है? yeshu masih कौन है? yeshu masih एक मेमना है जो हमारे लिए, हमारे पापों के लिए वो क्या हुआ, एक तरीके से वेदी में क्या हुआ, जल गया, वो भेंट चढ़ा, वो सेक्रीफाइस हुआ, बलिदान हुआ हमारे लिए। तो इसीलिए ये जो दूत है yeshu masih, यानी ये yeshu masih क्या किया, उस वेदी का आग में घुस गया और देखते देखते वो ऊप-, ऊपर चला गया। हाँ, मानो, मानो और यानी सैमसन के पिताजी और उसके माँ को, माँ देखते देखते ऊपर चला गया, क्योंकि yeshu masih भी क्या हुआ, बलिदान हुआ हमारे पापों के लिए। तो ये एक चिन्ह था यहूदियों के लिए जो आज तक ये लोग समझ नहीं पाए। खैर आगे और देखते हैं। तो कौन सा ऐसा दूत है, मुझे एक बात बताइए, कौन सा ऐसा दूत है यहोवा का नाम यानी परमेश्वर पिता, यहोवा का नाम उसके अंदर है, उसमें मेरा नाम रहता है, उसमें मेरा नाम रहता है। तो yeshu masih हमें पुराने नियम में कई बार देखने को मिलता है। तो पुत्र परमेश्वर और पिता परमेश्वर हमें साफ-साफ पुराने नियम में पहले से दिख रहे हैं, लेकिन हम समझ नहीं पाते। तो यहाँ पर मूसा के साथ बात करने वाला कौन था? ये दूत कौन था जिसने दस आज्ञा दी? परमेश्वर ने दी, लेकिन परमेश्वर पिता ने नहीं दी। ये दूत कौन है जो अब्राहम, इसहाक और याकूब का परमेश्वर है? ये yeshu masih है। और यहाँ पर जरा गौर कीजिए बाईसवें वचन में, बाईसवें वचन में कौन सा पढ़ रहे हैं हम? न्यायियों तेरह बाईसवें वचन में ये जो दूत है जिससे मानो सैमसन का पिता मिला, ओके, मानो सैमसन का पिता मिला, ये दूत कौन है? अभी ध्यान दीजिए बाईसवां वचन। तब मानो ने अपने पत्नी से कहा, हम निश्चय मर जाएंगे। अब हम निश्चय क्यों मर जाएंगे? क्योंकि हमने परमेश्वर का दर्शन पाया है। तो ये जो दूत है, ये दूत कौन है? ये जो दूत, ये दूत है परमेश्वर। ये जो दूत है अठारहवें वचन में, ये दूत है परमेश्वर। इसीलिए मानो बोल रहा है सैमसन का पिता कि अब हम मर जाएंगे। हम क्यों मर जाएंगे? क्यों? क्योंकि हमने परमेश्वर को देखा है। तो उन्होंने yeshu masih को देखा था, लेकिन वो मरे नहीं। क्यों? क्योंकि yeshu masih पुत्र परमेश्वर है। ओके, तो वो परमेश्वर, ठीक है। अगला वचन, इसी वचन को न्यायियों तेरह बाईस को मैं आपको इंग्लिश में भी दिखाता हूँ। देखिए तेरह बाईस, and Manoah said unto his wife we shall surely die because we have seen God. तो उन्होंने असल में देखा था दूत को, लेकिन उस दूत को क्या बोल रहे हैं? परमेश्वर। अभी देखिए हिंदी में ये इजी ट्रांसलेशन है। मानव ने कहा हम लोग, हम लोगों ने परमेश्वर को देखा है, निश्चय ही इस कारण से हम लोग मरेंगे। तो वो मरते नहीं है वैसे, क्योंकि उन्होंने परमेश्वर को देखा है। और ये परमेश्वर कौन है? एक दूत है। तो एक दूत भी क्या है? परमेश्वर है। तो कौन सा ऐसा स्वर्गदूत है जो परमेश्वर है? कौन सा ऐसा दूत है परमेश्वर का संदेश लेके आने वाला? पुत्र परमेश्वर, पुत्र परमेश्वर दूत है। ओके, अगला वचन देखिए, उत्पत्ति इकतीस थर्टी वन ग्यारह से पढ़ता हूँ। अभी यहाँ पर जेकब जो है, जेकब यानी याकूब, याकूब को सपने में एक दूत दिखाई देता है। ध्यान दीजिए, और परमेश्वर के दूत ने स्वप्न में मुझ, मुझसे कहा, हे याकूब, मैंने कहा क्या आज्ञा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, परमेश्वर के दूत ने कहा उसे, ठीक है। यहाँ पर देखिए, परमेश्वर के दूत ने कहा कि हे याकूब, मैंने कहा, यानी याकूब ने कहा क्या आज्ञा। बारहवां वचन, उसने कहा, ध्यान दीजिए, उसने कहा आंखें उठाकर, आंखें उठाकर उन सब बकरों को जो बकरियों पर चढ़ रहे हैं देख कि वे धारी वाले, चीती वाले और धब्बे वाले हैं, क्योंकि जो कुछ लाबान तुझसे करता है सो मैंने देखा है। ओके, अभी ध्यान दीजिए, सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान दीजिए, ये जो दूत है, ये जो दूत है जो जेकब के सपने में आया, अब ये कौन है? ये परमेश्वर है। देखिए तेरहवां वचन, मैं उस बेतेल का ईश्वर हूँ, यानी मैं उस बेतेल का परमेश्वर हूँ। अब यहाँ पर जो ये शब्द बेतेल है, इस बेतेल का क्या मतलब है? बेतेल का ईश्वर हूँ, बेतेल का मतलब होता है परमेश्वर का घर। ओके, बेतेल का मतलब, यानी ये दूत कह रहा है कि मैं उस परमेश्वर के घर का दूत हूँ। इकतीसवां तेरह, देखिए, I am the God of Bethel. अभी बेतेल का क्या मतलब होता है? बेतेल का परमेश्वर मतलब ये जो दूत है, जो परमेश्वर है, ये कह रहा है कि मैं परमेश्वर के घर का क्या हूँ? परमेश्वर के घर का परमेश्वर हूँ। अब परमेश्वर का घर क्या है? हम सब परमेश्वर के घर हैं, यानी परमेश्वर के मंदिर हैं हम सब लोग। तो हम लोग बेतेल है, यानी ये हम लोगों का, ये जो दूत है, ये हम लोगों का क्या है? परमेश्वर है। तो ये जो दूत है जो याकूब के सपने में आया, ये हम लोगों का क्या है? बेतेल मतलब परमेश्वर के घर का, पर अभी परमेश्वर का घर यानी परमेश्वर का मंदिर यानी हम लोग, तो ये हम लोगों का ईश्वर है, हम लोगों का परमेश्वर है ये दूत। कौन ऐसा स्वर्गदूत है जो अपने आप को परमेश्वर के घर का परमेश्वर कहता है? कौन है ये दूत? ये yeshu masih ही है। और याकूब ने स-, उसको सपने में देखा।
और क्या बोलते हैं, मानो सैमसन का पिताजी ने उसको डायरेक्ट देखा आंखों से और वो इतना डर गया था, या आ, मानो सैमसन का मानो सैमसन का पिताजी, कि वो बोल कि वो ये बोल रहा था हमने हम निश्चय मर जाएंगे क्योंकि हमने परमेश्वर को देखा है, वी हैव सीन गॉड। इस दूत को क्या बोल रहा है? परमेश्वर बोल रहा है। याकूब भी याकूब भी बोल रहा है कि ये जो दूत है वो दूत, उस दूत ने मुझे कहा कि वो परमेश्वर के घर का, बेतल यानी परमेश्वर के घर का ईश्वर है, यानी हम लोगों का वो ईश्वर है, परमेश्वर है। कौन सा ऐसा दूत है, स्वर्गदूत है जो अपने आप को हम लोगों का ईश्वर कहता है? दूत मतलब क्या? मैंने पहले बताया, स्वर्गदूत या दूत मतलब होता है परमेश्वर का संदेश लेके आने वाला। तो yeshu masih पुत्र परमेश्वर यहाँ पर साफ साफ हमें पुराने नियम में हम देख सकते हैं। तो तो जो मूसा को दस आज्ञा देने वाला कौन था माउंट सिनाई पर? ये दूत जो है ये yeshu masih है जिसने दस आज्ञा दी। कौन सा ऐसा दूत है जो ये कह सकता है कि मेरा नाम अद्भुत है, अगर मैं अपना नाम बताऊंगा तो तुम समझ नहीं पाओगे, मेरा नाम सीक्रेट है, मेरा नाम अद्भुत है। मैं जानता हूं आप में से कुछ लोग भी यही सोच रहे थे कि मूसा को दस आज्ञा देने वाला परमेश्वर पिता है, लेकिन परमेश्वर पिता नहीं है। वहाँ पर yeshu masih ने दस आज्ञा दी थी और उसी दस आज्ञा को उसी परमेश्वर ने खुद क्या किया, पूरा किया। तो खैर, इस वीडियो से अगर आपको कुछ नया सीखने को मिला है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और इस वीडियो को ज़रूर अपने लोगों से शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप हमें परमेश्वर के ऐसे वचन और भी देने में सपोर्ट करना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। prabhu yeshu masih आप सबको आशीष दे। तब तक के लिए जय मसीह की। लाइक का टारगेट रखते हैं कम से कम एक एक हज़ार, ज़्यादा नहीं।